अंकित और अनु भाई बहन थी। माँ बाप के देहांत के बाद बड़ी बहन अनु ने दिन रात मेहनत करके अंकित की देखरेख की और उसे पढ़ा लिखा कर पैरों पर खड़ा किया था। दोनों भाई बहन खुशी खुशी रह रहे थे। एक दिन, दीदी, मुझे जॉब मिल गई है। अरे वाह भैया, तेरी मेहनत सफल हुई। मेरी मेहनत नहीं दीदी, आपकी मेहनत। अगर पापा के निधन के बाद मेरी ज़िम्मेदारी आप न उठाती तो ये सब नहीं हो पाता। मेरी सफलता सिर्फ़ आपके बलिदान की वजह से है दीदी। कुछ महीनों बाद अंकित की शादी सीमा से हुई। सीमा बड़े ही चालाकी से अनु से मीठा मीठा बोलकर घर का सारा काम करवा लेती थी और खुद अंकित के साथ घुमा फिरा करती थी। वैसे तो वो सिर्फ़ खाना बनाने का काम ही घर में करती थी, लेकिन अब उसे उससे भी छुटकारा चाहिए था। इसीलिए एक दिन, दीदी, मेरे हाथ का खाना अंकित को पसंद नहीं आता, क्या आप खाना बना दोगी प्लीज़? अरे हाँ हाँ ये भी कोई कहने की बात है, ज़रूर। सीमा इस बात से मन ही मन बड़ा खुश होती है और अगले दिन के झाड़ू पोछे के काम से छुटकारा पाने के लिए एक और तरकीब लड़ाती है। हॉल में ज़ोर ज़ोर से कराहने लगती है। उसके कराहने की आवाज़ सुनकर अनु हॉल में भागती हुई आती है। क्या हुआ सीमा? दीदी, लगता है मेरी कमर अकड़ गई है। वो क्या है ना, मुझे झाड़ू पोछा करने की आदत नहीं है ना। मेरी मम्मी पापा ने मुझसे कभी ये काम नहीं करवाया। अरे कोई बात नहीं, झाड़ू पोछा ही तो है, मैं कर लिया करूँगी। ऐसे ही धीरे धीरे सीमा ने घर के सारे कामों का बोझ अनु पर डाल दिया। घर का सारा काम अनु करती थी, फिर भी सीमा को अनु से छुटकारा चाहिए था। इसलिए एक दिन वो अंकित के ऑफ़िस से लौटने से ठीक पहले ढेर सारे कपड़े लेकर धोने का नाटक करने बैठ जाती है। अरे सीमा, इतने कपड़े? अब क्या करूँ, अकेली पड़ जाती हूँ, करना तो मुझे ही है ना। अरे दीदी से मदद ले लेती। अच्छा, ताकि सारा जमाना कहे कि भाभी बड़ी ननद से काम करवा रही है। और वैसे भी दीदी ने तो साफ़ कह रखा है मुझे कि तुम आज जो भी हो सिर्फ़ उनकी वजह से हो, इसीलिए अगर उनके बनाए इस घर में रहना है तो काम करना ही पड़ेगा। ये सब सुनकर अंकित को बहुत गुस्सा आ गया। उसने अनु को बुलाकर कहा, दीदी, ये घर पापा ने बनाया था और इसमें मेरा भी हिस्सा है और मुझे वो चाहिए। ये सुनकर अनु को बुरा तो लगता है, मगर वो दूसरे ही दिन घर का बंटवारा करने के लिए वकील के पास चली जाती है। वहाँ से लौटते हुए अनु का एक्सीडेंट हो जाता है, जिससे वो दोनों पैरों से अपंग हो जाती है। अब मजबूरन उसकी पूरी देखरेख सीमा को करनी पड़ती है। एक दिन सारे कामों से थककर सीमा अंकित से कहती है, अजी सुनते हो, अब मुझसे तुम्हारी ये बहन की सेवा ना होगी। अगर कल तक तुम इसका बंदोबस्त नहीं करते तो मैं घर छोड़कर चली जाऊँगी। अरे ये कैसी बातें कर रही हो, इस हालत में वो कहाँ जाएँगी? मैं कुछ नहीं जानती, बस कल ये इस घर में मुझे दिखनी नहीं चाहिए।
अंकित अपनी बीवी की जिद के आगे हार मान लेता है और अनु को शेल्टर होम में छोड़ आता है। तीन महीने बाद। अजी सुनते हो ये आपके लिए एक पार्सल आया है। ये लीजिए।
अरे इसमें तो घड़ी है और एक चिट्ठी भी है।
दिखाइए तो। अरे वाह बड़ी ही सुंदर घड़ी है। लेकिन ये आपको भेजी किसने?
पता नहीं। आ, शायद चिट्ठी में कुछ लिखा हो।
आशा करती हूँ ये घड़ी तुम्हें पसंद आएगी। रक्षाबंधन की बहुत शुभकामनाएँ। तुम्हारी दीदी अनु। चिट्ठी पढ़कर अंकित की आँखें भर आती है।
मैं दीदी को लेने जा रहा हूँ सीमा।
अरे घड़ी भेज तो दी उन्होंने। अब क्यों जाना उनके पास?
देखा सीमा दीदी हमसे दूर जाकर भी हमारे बारे में ही सोचती है और एक हम है जो उनकी सेवा से बचने के लिए उन्हें शेल्टर होम छोड़ा है। तुम्हारी बातों में आकर मुझसे ये क्या पाप हो गया। मैं जा रहा हूँ दीदी को लेने और जब मैं वापस आऊँ तो तुम मुझे हमारे घर में मत दिखना।
इतना कहकर अंकित अनु को लेने निकल जाता है। वहाँ पहुंचकर
दीदी मुझे माफ़ कर दो मैं तुम्हें लेने आया हूँ।
भाई आज तो राखी है आज तो मैं मना कर भी नहीं सकती। दोनों घर पहुँचते हैं।
अरे सीमा तुम अभी तक यहीं हो निकल जाओ इस घर से।
अरे वाह अंकित
फिर वही गलती कर रहे हो तुम। सीमा तुम कहीं नहीं जाओगी।
दीदी मुझे माफ़ कर दो मुझसे गलती हो गई।
सीमा आज ये समय माफ़ी मांगने का नहीं है राखी की तैयारी करने का है। चलो तैयार हो जाओ तुम्हारे भैया के घर भी तो जाना है ना।
ये सुन सीमा अनु के गले लग जाती है।